Hi, welcome to the part two of chapter number one, Chemical Reactions and Equations. इस चैप्टर के फर्स्ट पार्ट में हमने जो कुछ भी पढ़ा था वो आपको ऊपर इंफॉर्मेशन बटन से मिल जाएगा, फर्स्ट पार्ट की वीडियो वहां से जाकर आप देख सकते हो। अब हमें स्टार्ट करना है टाइप्स ऑफ Chemical Reactions, यानी हमारे अगल बगल बहुत अजीब अजीब और अलग अलग तरीके के Chemical Reactions होते हैं। आइए इनको पहचानते हैं कि ये कौन से कौन से अलग अलग प्रकार के होते हैं। ठीक है, we have learned in class ninth that during a chemical reaction atoms of one element do not change into those of another element. ये तो हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। फॉर एग्जांपल एक केमिकल रिएक्शन हम लेते हैं S2 plus O2, इसका जो प्रोडक्ट होगा वो ऑब्वियसली क्या होगा, H2O होगा, लेकिन ये गलत है, इसलिए हम ऐसे केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करते हैं। और बैलेंस जब करेंगे तो यहां पर 2 लगाएंगे और यहां पर 2 लगाएंगे। देखो पूरा कहने का मतलब ये है कि भाई साहब अगर हम यहां पे 2 नहीं लगाएंगे ना तो इसका मतलब यहां पर हाइड्रोजन के 2 एटम है, यहां पर ऑक्सीजन के 2 एटम है, लेकिन यहां पर हाइड्रोजन के पास ही केवल 2 एटम है, ऑक्सीजन के पास एटम नहीं है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है केमिकल रिएक्शन में कि रिएक्टेंट्स में 2 एटम है और प्रोडक्ट में आकर वो एटम गायब हो जाए। Nor do atoms disappear from the mixture और अपीयर फ्रॉम एल्सवेयर। और ऐसा भी नहीं होता है कि कोई मिक्सचर है, फॉर एग्जांपल S2SO4 है, ठीक है, ये एक मिक्सचर है, और ऐसा भी नहीं होता कि भाई इस मिक्सचर को अगर हम तोड़ें तो H2 और SO4 मिलना चाहिए, बिल्कुल मिलना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि H के पास कोई एटम ना हो और SO6 हो जाए, इसका 2 एटम इसके साथ ऐड हो जाए, पूरा केमिकल रिएक्शन ही गलत हो जाएगा। तो भाई केमिकल रिएक्शन का मतलब ये नहीं होता कि नंबर ऑफ एटम्स चेंज हो जाए। केमिकल रिएक्शन का एक्चुअल मतलब क्या होता है ये देखते हैं। Chemical reactions involve the breaking and making of bonds between atoms to produce new substances. Chemical reaction जहां कहीं भी होता है, एक चीज आप हमेशा अपने दिमाग में लेकर चलो, केमिकल रिएक्शन का मतलब होता है भाई breaking and making of bonds. जब जहां पर बॉन्ड बनता है उसको हम बॉन्ड फॉर्मेशन कहते हैं, जहां पर बॉन्ड टूटता है उसको हम बॉन्ड डिसोसिएशन कहते हैं, डिसएसोसिएशन, ठीक है, यानी बॉन्ड का टूट जाना। तो भाई कोई भी केमिकल रिएक्शन होता है वो बॉन्ड बनने और बॉन्ड टूटने की वजह से होता है। For example carbon plus oxygen में कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, इसमें कार्बन बॉन्ड बना है। कौन सा बॉन्ड बना है? कार्बन बॉन्ड बना है। हम बॉन्ड्स के बारे में चैप्टर 3 और चैप्टर 4 में डिटेल में पढ़ेंगे। अभी आपको टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन पढ़ना है, तो हम स्टार्ट करेंगे इस चैप्टर का पहला केमिकल रिएक्शन जो कि है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। अच्छा, इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले ना एक एक्टिविटी मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं जिससे तुम ये आसानी से समझ पाओ कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन एक्चुअली होता क्या है। देखो चार तरीके के रिएक्शन होते हैं। पहला हमारा कॉम्बिनेशन रिएक्शन होता है। कौन सा होता है? कॉम्बिनेशन रिएक्शन होता है। दूसरा हमारा डीकंपोजिशन रिएक्शन होता है। देखो इनके नाम से ही क्लियर है कि ये किस तरीके के रिएक्शंस होते हैं, मैं इनको नाम से ही आपको बताऊंगा, ठीक है। कॉम्बिनेशन हो गया, डीकंपोजिशन हो गया, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। देखो मैं फिर से कह रहा हूं, इनके नाम से ही क्लियर है कि ये किस तरीके के रिएक्शन है। अभी मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा एक एक करके ना, तो आपको बताऊंगा कि कैसे आप नाम से ही याद रख सकते हो। डिस्प्लेसमेंट हो गया और डबल डिस्प्लेसमेंट हो गया, ठीक है। तो ये चार तरीके के मेन Chemical Reactions हैं। इसके अलावा और भी हैं, एंडोथर्मिक है, एक्सोथर्मिक है, ये सब सब कैटेगरीज में आते हैं। हम इन सब चीजों के बारे में भी इस चैप्टर में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम करेंगे कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एक्टिविटी नंबर 1.4 और आपको दिखाते हैं कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन होता कैसे है। Hi, welcome to activity number 1.4। इस एक्टिविटी में हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या है इसे सीखेंगे। कॉम्बिनेशन नाम से ही क्लियर है, दो अलग-अलग रिएक्टेंट्स मिलकर जब एक प्रोडक्ट बनाए इसे हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहते हैं। इसको हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं। जैसे आज हमारे पास एक पहला रिएक्टेंट है जो कि कैल्शियम ऑक्साइड है। ये कुछ व्हाइट कलर का दिखता है, आप देख पा रहे हो, बिल्कुल ऐसा दिख रहा, दिख रहा है ये, ठीक है। This is calcium oxide. इसके साथ साथ हमारे पास ग्लास है, एक डिस्पोजल है और ये है वाटर बॉटल, ठीक है। हम करेंगे क्या, सबसे पहले इस ग्लास में हम पहला रिएक्टेंट कैल्शियम ऑक्साइड डालेंगे। चलो ठीक है, आ, हमने इस ग्लास में डालना शुरू कर दिया। ओके ओके, थोड़ा हम ज्यादा ले रहे हैं ताकि हमें, अ, रिएक्शन थोड़ा विजिबली दिख सके, ठीक है। अब हमने ले लिया कैल्शियम ऑक्साइड। अब इसके बाद क्या करेंगे, हमें वाटर बोतल को ओपन करना है और इसमें डालना है पानी, ठीक है। चलो हमने इसमें पानी डाल दिया, तो पानी तो डाल दिया। अच्छा, हमने दो चीजें मिलाई, पहला कैल्शियम ऑक्साइड, दूसरा वाटर, दो चीजें बनाई है। अब देखते हैं हमें इससे कंबाइन होकर क्या प्रोडक्ट मिलता है।
Few moments later.
वो हो भाई, इसमें से बबल्स निकल रहे हैं, इस ग्लास में से मैं तुमको दिखा पा रहा हूंगा, इसमें बबल्स निकल रहे हैं छोटे छोटे, मतलब रिएक्शन हो रहा है।
More moments later.
हाँ, अब हमारा केमिकल रिएक्शन पूरी तरीके से हो चुका है और ये जो ग्लास है ये बहुत ज्यादा गर्म है, it's too hot due to the reaction between calcium oxide and water. और ये जो हमें नया प्रोडक्ट मिला है ना, दिस इज कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इसी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम अपने वॉल्स पे व्हाइट वॉशिंग के लिए यूज करते हैं, दीवारों की पोतैया के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो हमने देखा कि भैया इस रिएक्शन में हमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एक प्रोडक्ट मिला, इसके साथ साथ हीट यानी गर्मी भी है, देख रहे हो गर्म है, पूरा ग्लास हमारा गर्म है। चलते हैं आगे। ओके, सो एक्टिविटी 1.4 में हमने देखा कि जब हमने कैल्शियम ऑक्साइड, जिसका नाम क्विक लाइम भी है, इसका जो घर का नाम है वो क्या है, क्विक लाइम भी है, ठीक है। तो जब हमने क्विक लाइम के ऊपर पानी डाला ना, तो हुआ क्या कि कुछ देर बाद ना ये पानी जो है वो उबलने लगता है और छोटे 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 बबल्स आने लगते हैं। और इसके साथ जब हम इसको टच करते हैं ना, तो ये पूरा जो ग्लास है, ये जो बीकर है, ये गर्म हो जाता है और एक प्रोडक्ट बनाता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसको हम बुझा हुआ चूना कहते हैं। तो यही था हमारा टोटल रिएक्शन। अच्छा, कॉम्बिनेशन रिएक्शन का मतलब क्या होता है? कॉम्बिनेशन का मतलब तुम क्या समझते हो?
कंबाइन का मतलब होता क्या है? कंबाइन का मतलब होता है ना आपस में जोड़ देना। जब कोई एक चीज दूसरे चीज के साथ मिलकर कंबाइन होकर कोई तीसरी नई चीज बना ले, that is known as combination reaction. तो कॉम्बिनेशन का मतलब समझ गया ना, कोई दो चीज मिलकर कोई तीसरी चीज बना ले, that is known as combination reaction. तो जैसे अब देखो कार्बन जो होता है ना, जब वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो वो कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। यहां भी एक चीज दूसरी चीज के साथ रिएक्ट होकर कोई तीसरी चीज बना दी तो ये भी कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। अच्छा, आयरन के साथ भी बिल्कुल यही होता है। आयरन हमारा O2 ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो F ई ओ यानी आयरन ऑक्साइड बनाता है। यहां पर भी एक चीज दूसरे चीज के साथ रिएक्ट करके कोई नई तीसरी चीज बना दी है तो ये भी हमारा कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। तो आज से सारे रिएक्शंस जिसमें दो रिएक्टेंट्स हो और दोनों रिएक्टेंट्स मिलाकर तीसरा प्रोडक्ट बना दें, ऐसे सभी केमिकल रिएक्शंस को तुम कॉम्बिनेशन रिएक्शंस के नाम से जानोगे। समझ में आया? अच्छा, जो हमने ये एक्टिविटी करी उस एक्टिविटी में हुआ क्या था? हमने देखा कि भाई जो हमने व्हाइट पाउडर लिया था, कैल्शियम ऑक्साइड जिसको हम कहते हैं, जिसका केमिकल नेम कैल्शियम ऑक्साइड है और इसका घर का नाम क्या है? क्विक लाइम है। यार देखो, क्विक लाइम और स्लेक्ड लाइम में तुम कंफ्यूज मत होना, ठीक है। क्विक लाइम और स्लेक्ड लाइम में बिल्कुल कंफ्यूज मत होना। क्विक लाइम का मतलब क्या होता है? क्विक लाइम का मतलब होता है भाई जो पानी में मिलाते हैं, ठीक है, और जो प्रोडक्ट बनता है वो होता है स्लेक्ड लाइम यानी बुझा हुआ चूना, ठीक है, बुझा हुआ चूना और जलता हुआ चूना। जलता हुआ चूना कौन सा होता है? पानी में डालने के पहले, पानी के डालने के बाद वो बुझा हुआ चूना हो जाता है, ठीक है। तो क्विक लाइम और स्लैक्ड लाइम का मतलब पता चल गया। हमने इस रिएक्शन में क्या देखा? हमने देखा कि भाई जो कैल्शियम ऑक्साइड है वो वाटर के साथ रिएक्ट करता है और स्लेक्ड लाइम प्रोड्यूस करता है, जिसका केमिकल नेम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। हमने यही तो देखा इस केमिकल रिएक्शन में। हमने एक चीज और देखा कि भाई प्रोडक्ट तो बना ही बना, इसके साथ साथ बहुत सारी हीट भी निकल रही थी इस रिएक्शन से। हमने जब इस ग्लास को टच करके देखा, ये ग्लास पूरी तरीके से गर्म हो चुका था। तो भाई ऐसे सभी रिएक्शन जिसमें दो चीजें मिलकर कोई एक चीज बनाए, ऐसे रिएक्शन को हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहते हैं। और जो हमने इस एक्टिविटी में रिएक्शन किया है ना, इसको हम अगर केमिकल फॉर्मूला में लिखना चाहें तो जो कैल्शियम ऑक्साइड था उसका केमिकल फॉर्मूला होता है CaO, यानी कैल्शियम और ऑक्सीजन का मतलब ऑक्साइड, ठीक है। इसको हमने किसमें मिलाया? वाटर में मिलाया, यानी H2O हो गया। अब इन दोनों से मिलाकर हमें क्या मिला? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसका केमिकल फॉर्मूला होता है Ca ब्रैकेट में OH और 2, ठीक है। तो ये हमारा वो केमिकल फॉर्मूला है जो हमने इस एक्टिविटी में किया था। In this reaction calcium oxide and water combine to form a single product calcium hydroxide. हमने इस रिएक्शन में देखा कि भाई दो चीजें मिली, कौन सी कौन सी दो चीजें? एक तो कैल्शियम ऑक्साइड और दूसरा वाटर, और ये पहली चीज और दूसरी चीज मिलकर एक तीसरी चीज बना लिया calcium hydroxide. Such a reaction in which a single product is formed from two or more reactants is known as combination reaction. देखो कॉम्बिनेशन रिएक्शन का मतलब ये नहीं है कि कोई दो ही चीज मिले, ठीक है, हो सकता है तीन चीज मिल जाए, हो सकता है चार चीज मिल जाए, बट कॉम्बिनेशन रिएक्शन का मतलब ये है कि भाई कितने चीज भी मिल जाए लेकिन प्रोडक्ट हमेशा एक ही बनना चाहिए, ठीक है। कितने भी रिएक्टेंट्स मिल जाएं लेकिन प्रोडक्ट अगर एक ही मिल रहा है तो ऐसे रिएक्शन को हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन का नाम देते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़कर हम आपको कॉम्बिनेशन रिएक्शंस के और एग्जांपल्स बताएं, इससे पहले आपको एक छोटी सी चीज जान लेनी चाहिए कि जो हमने अभी रिएक्शन किया था, हमने इस रिएक्शन में कैल्शियम ऑक्साइड को वाटर के साथ मिक्स करा था, तब जाकर हमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिला था, जिसका जो घर का नाम है वो क्या है, स्लेक्ड लाइम है, ठीक है। अच्छा, ये जो स्लेक्ड लाइम हमने तैयार किया है इसका प्रयोग कहां होता है, क्या आप जानते हो? इसका प्रयोग होता है व्हाइट वॉशिंग ऑफ वॉल्स। जो दीवार होती है गांव वांव में ना अभी भी चूना की पोताई होती है, तो जो चूना की पोताई होती है ना, वो चूना क्या होता है, वो यही कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर को मिक्स करके बनाया जाता है। जो नया प्रोडक्ट बनता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसको हम स्लेक्ड लाइम भी कहते हैं, इसी चीज को ब्रश में लगाकर हम दीवालों में पुतैया करते हैं, जिसको हम कहते हैं कि भैया हमने चूना की पुताई कर दी। एक चीज तुम्हें ध्यान देने वाली बात यहां पर है कि जब हमने तुरंत तुरंत ये स्लेक्ड लाइम बनाया है पानी में मिलाकर और उसको तुरंत ब्रश में लगाकर अगर हम पोतना स्टार्ट कर देना दीवालों पे, तुम्हें ऐसा लगेगा कि तुम पानी पेंट कर रहे हो, कोई कलर ही नहीं दिखेगा। लेकिन जैसे ही धीरे धीरे ये जो स्लेक्ड लाइम है, जैसे जैसे ये इन्वायरमेंट की कार्बन डाइऑक्साइड से मिक्स होना शुरू होगा ना, वैसे वैसे तुम्हारी दीवार सफेद कलर से चमकने लगेगी। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उसके ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट की एक लेयर बन जाती है, ठीक है। Calcium carbonate is formed after two to three days of white washing and gives a shiny finish to the walls. जब हम तुरंत स्लेक्ड लाइम को बनाकर तुरंत दीवारों पर पुतैया करेंगे तो वो उतना नहीं चमकेगा, लेकिन धीरे धीरे जैसे पुराना होता जाएगा, दो दिन तीन दिन में जब कार्बन डाइऑक्साइड से पूरी तरीके से वो रिएक्ट कर जाएगा ना, तुम्हारी दीवार सफेद कलर से चमकने लगेगी। It is interesting to note that the chemical formula for marble is also CaCO3। एक चीज मैं आपको बता दूं कि जो कैल्शियम कार्बोनेट है ना, इसका भी केमिकल फॉर्मूला CaCO3 है। और मार्बल जो होता है, मार्बल आप जानते ही हो क्या होता है, जो मार्बल पत्थर होता है, उसका भी केमिकल फॉर्मूला CaCO3 होता है। ऐसा क्यों होता है? अब कोई भी पूछ सकता है भाई ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो मार्बल होता है ना, उसका 90% हिस्सा किस चीज से बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट से ही बना होता है। इसलिए इसका केमिकल फॉर्मूला और कैल्शियम कार्बोनेट का केमिकल फॉर्मूला दोनों सेम टू सेम होता है। चलो ठीक है, तो तुमने ये जान लिया कि जो हम स्लेक्ड लाइम प्रोड्यूस करते हैं इस रिएक्शन से, उसका प्रयोग कहां पर होता है, दीवारों पर पुतैया करने के लिए। एक और चीज तुम्हें जरूरी जाननी थी कि भाई जब ये स्लेक्ड लाइम कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिक्स होता है ना, तो दो तीन दिन बाद हमारी दीवार चमकने लगती है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट की एक सफेद कलर की लेयर बन जाती है, ठीक है।
Now let us discuss more examples of combination reaction. Combination reaction में हमने ये जाना कि भाई एक चीज, दो चीज या हो सकता है तीन चीज मिल जाए और वो मिलाकर कोई एक चीज बना देना, तो उसको हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहते हैं। यही तो होता है combination reaction. It was so simple. ठीक है, तो कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। पहला है बर्निंग ऑफ कोल। जब कोयला जलता है ना तो ये भी एक कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। कोयला जलता है तो क्या होता है, कोयला जो कि कार्बन होता है पूरी तरीके से, जब हम इसको जलाते हैं ना तो कोई भी चीज जब जलती है तो वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जलती है, आपको पता होगा। तो भाई जब ये कोयला हमारे इन्वायरमेंट के ऑक्सीजन के साथ मिक्स होता है ना, तो ये मिक्स होकर जो गैस देता है, ये जो गैस निकल रही है ऊपर से ना, ये कौन सी गैस होती है, ये कार्बन डाइऑक्साइड होती है। तो यहां पर भी आप देख रहे हो कि जो कार्बन है वो एक प्रोडक्ट हो गया, कार्बन ऑक्सीजन के साथ मिल रहा है, ये दो प्रोडक्ट हो गया, और ये दोनों चीज मिलाकर एक तीसरी चीज दे रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये भी हमारा क्या हो गया, कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एग्जांपल हो गया। अच्छा, दूसरा एग्जांपल देख लेते हैं, फॉर्मेशन ऑफ वाटर। अब जब पानी बनाया जाता है तो पानी का भी जो केमिकल रिएक्शन होता है ये भी आप समझते हो, पानी कैसे बनता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिक्सचर से बनता है। यहां पर भी आप देख रहे हो कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एक दूसरे से जब मिलेंगे, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब एक दूसरे से मिलेंगे तो ये एक नई चीज बना देंगे जिसको हम पानी कहते हैं, जिसको हम वाटर कहते हैं। तो इस केस में भी आप देख पा रहे हो कि दो अलग-अलग चीजें मिलाकर एक तीसरी नई चीज फॉर्म कर दिया है। तो यहां भी क्या है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन आई होप कि आप एकदम समझ गए होंगे, अब तक कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है। अगर कॉम्बिनेशन रिएक्शन को हम आसान भाषा में समझे ना, तो हम ऐसा कह सकते हैं कि जब दो या दो से ज्यादा चीजें, चीजों में कौन सी चीजें हो सकती हैं, वो एलिमेंट हो सकता है या हो सकता है वो कंपाउंड हो जाए। जैसे आप यहां पर देखते हो, अ, मैं आपको अभी जो हमने CaO कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर को रिएक्ट कराया था, ठीक है, तो इसमें देख रहे हो ये भी कंपाउंड है, ये भी कंपाउंड है। तो भाई कंपाउंड भी मिलाकर जब तीसरी चीज बनाए तो इसको भी हम क्या कहते हैं, कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहते हैं। और एलिमेंट्स भी कंबाइन होकर जब तीसरी चीज बनाए तो इसको भी हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहते हैं। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन को अगर आसान भाषा में कहें तो दो या दो से ज्यादा एलिमेंट या कंपाउंड एक दूसरे से जब कंबाइन होते हैं और मिलाकर एक सिंगल प्रोडक्ट बनाते हैं, तो ऐसे सभी रिएक्शंस को हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन का नाम देते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा अब तक क्या है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होता है विद एग्जांपल्स इसे हमने बहुत अच्छे से समझ लिया है, ठीक है। मैंने आपको टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन में चार मेन तरीके के केमिकल रिएक्शन बताए थे, जिसमें से सबसे पहला कौन सा था, यही हमारा कॉम्बिनेशन रिएक्शन जिसको हमने पढ़ लिया है। इसके बाद हम पढ़ेंगे डीकंपोजिशन रिएक्शन, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन और चौथा हमारा आखिरी वाला डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ये चार main categories of chemical reaction है। इसके अलावा दो तीन तरीके के और केमिकल रिएक्शन होते हैं, जैसे इनमें का सबसे पहला है एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन, ठीक है। अब देखो एक्सोथर्मिक, एंडोथर्मिक तुमने नाम सुना होगा, ठीक है। अभी मैं एक्सोथर्मिक को डिटेल में पढ़ाने वाला हूं, यहां पर डेफिनेशन दी गई है और यहां पर कुछ एग्जाम्पल्स, लेकिन बहुत बोरिंग तरीके से दिया गया है, तो बनाते हैं इसको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग और दिखाते हैं आपको कुछ एनिमेटेड वीडियो जिससे आपको समझ में आ जाए कि एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन एक्चुअल में है क्या। इसे हम पहले इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन से मिलता जुलता है। इसके बाद एंडोथर्मिक भी आएगा, वो हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन क्या है। अब देखो जहां बात आती है एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन की, तो सबसे पहले मैं इसको नाम से ही आपको क्लियर कर दूं कि भैया ये एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन होता क्या है। एक्सो, एक्सो का मतलब होता है आउट, ठीक है, और थर्मिक का मतलब होता है हीट। भैया जिसमें हीट जो है आउट हो यानी रिलीज हो, जिसमें हीट रिलीज हो उसको हम एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन कहते हैं। नहीं समझ में आया? अच्छा चलो, हमने एक एक्टिविटी की थी, एक्टिविटी नंबर 1.4 किया था। इस एक्टिविटी में हमने क्या देखा था? हमने देखा था कि भैया हमने कैल्शियम ऑक्साइड लिया था, मतलब चूना, जिसका जो घर वाला नाम है वो क्विक लाइम हम कहते हैं इसे, ठीक है। तो कैल्शियम ऑक्साइड लिया था और उसको हमने मिक्स किया था वाटर के साथ, यही तो किया था ना। तो हमने क्या देखा था? हमने देखा था भैया कि ये कुछ बबल्स निकलने लगे थे इसमें से, और बबल्स जैसे निकल रहे थे तो वहां से ऊपर से गर्म हवा भी निकल रही थी, हीट भी निकल रही थी। हमने देखा कि भाई इस, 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 इस बीकर में से बबल्स निकल रहे थे और ऊपर से हीट निकल रही थी, बबल्स निकल रहे थे और ऊपर से हीट निकल रही थी। तो इस केमिकल रिएक्शन में हुआ क्या है कि जब हमने कैल्शियम ऑक्साइड में ना पानी मिलाया तो हुआ क्या कि हमें एक प्रोडक्ट मिला कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसको हम स्लेक्ड लाइम भी कहते हैं, ठीक है, जिसको हम स्लेक्ड लाइम भी कहते हैं। इस रिएक्शन में यही तो हुआ था ना, और इसके साथ साथ हीट भी रिलीज हुई थी, गर्म हवाएं भी इसमें से निकली थी। तो भैया ऐसे reactions, reactions in which heat is released along with the formation of products are called exothermic chemical reactions. तो भाई ऐसे केमिकल रिएक्शंस जिसमें प्रोडक्ट तो मिले ही मिले और प्रोडक्ट के साथ साथ हीट भी रिलीज हो, ऐसे सभी तरीके के केमिकल रिएक्शन को हम एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन कहते हैं। अच्छा समझ में आया कि नहीं आया? चलो एग्जांपल से समझाता हूं आपको। एक्सोथर्मिक रिएक्शन का सबसे पहला एग्जांपल है burning of natural gas. Natural gas यानी जिसको हम मीथेन भी कहते हैं। मीथेन ज्यादातर आइसबर्ग्स के नीचे पाया जाता है, यानी जो बर्फ की लेयर होती है उसके नीचे पाया जाता है। देखो मीथेन जहां पाया जाता है वहां पर कुछ कंडीशंस होता है। मीथेन वहीं पाया जाता है जहां प्रेशर बहुत ज्यादा होता है, यानी जगह बहुत कम होता है और टेम्परेचर भी कम होता है, जहां पर ठंडी बहुत ज्यादा होती है, इसलिए आइसबर्ग वो जगह होती है जहां पर मीथेन सबसे ज्यादा पाया जाता है। मीथेन का जो फॉर्मूला होता है वो सी एच फोर होता है, ठीक है। अच्छा, अब जो मीथेन जो आइसबर्ग के नीचे पाया जाता है ना, वो देख रहे हो ये इंसान क्या कर रहा है, उस आइसबर्ग में से मीथेन को निकाल रहा है खोद के। जैसे ही मीथेन खोद के बाहर आता है ना, वो बाहर के एनवायरनमेंट के कांटेक्ट में जैसे ही आता है, देख रहे हो जल गया तुरंत। अब देखो इस रिएक्शन में हुआ क्या, अंदर का जो मीथेन था सी एच फोर वो ऑक्सीजन के साथ मिक्स होता है, ठीक है, और मिक्स होके ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस देता है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ साथ में ये वाटर वेपर्स भी निकालता है, एच टू ओ भी निकालता है, लेकिन वेपर के फॉर्म में। अब देखो यहाँ पर मीथेन गैस जल रही है और कोई चीज जलती है तो हीट रिलीज करती है, इसलिए ये भी एक एक्सोथर्मिक का एग्जाम्पल है। एक और एक्सोथर्मिक का एग्जांपल लेते हैं, रेस्पिरेशन। हम सांस लेते हैं, तुमने कभी सोचा है सांस लेते टाइम भी गर्मी निकलती है? अच्छा कैसे निकलती है भैया? देखो इसका पूरा प्रोसेस क्या होता है, जो प्लांट्स होती हैं, प्लांट्स हमें देती हैं ऑक्सीजन, बिल्कुल देती हैं, और प्लांट से ही हमें खाना भी मिलता है। आपको पता है जो चावल गेहूं ये सब हम खाते हैं ये सब प्लांट से ही मिलता है, बिल्कुल मिलता है भैया। तो ये ऑक्सीजन भी हम अपने अंदर लेते हैं और ये खाना भी हम अपने अंदर लेते हैं, बिल्कुल लेते हैं भैया। तो ये ऑक्सीजन जब अंदर जाता है ना तो हमारे बॉडी के सेल्स में जाकर क्या होता है, चिपक जाता है, ठीक है, बिल्कुल भैया। अब जो खाना हम खाते हैं, खाना भी हमारे शरीर में ही जाता है। फॉर एग्जाम्पल हम बहुत अलग-अलग तरीके के खाना खाते हैं, जैसे कुछ खानों से हमें प्रोटीन मिलता है, कुछ से फैट मिलता है और कुछ से कार्बोहाइड्रेट मिलता है, ठीक है। तो चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने चावल खाया, हमने खाने के नाम पर चावल खाया और चावल जैसे ही हमारे मुंह में गया तो भैया मुंह में हम कूचते हैं खाना को, हम च्यू करते हैं खाना को, बिल्कुल च्यू करते हैं। तो जब च्यू होके हमारा चावल अंदर जाएगा ना तो वो शुगर के फॉर्म में यानी ग्लूकोज के फॉर्म में जाएगा। हमें पता है जो हमारा राइस होता है ना वो हमें क्या देता है, ग्लूकोज देता है, स्टार्च यानी शुगर देता है, ठीक है। और ऑक्सीजन हमारे ब्लड में पहले से ही मौजूद है। तो भैया जैसे ही ये ऑक्सीजन और जैसे ही हमने चावल खाया या कोई भी ऐसी चीज खाई जिससे हमें मीठा मिलता है या शुगर मिलता है, तो भैया होता क्या है कि जो शरीर के अंदर का ऑक्सीजन होता है ना वो हमारे खाने के साथ जिसमें शुगर मिला होता है उससे मिक्स हो जाता है। अच्छा भैया मिक्स होने के बाद क्या होता है, मिक्स होने के बाद भैया होता है इनमें केमिकल रिएक्शन। शुगर और ऑक्सीजन जब मिलते हैं तो होता है केमिकल रिएक्शन, और केमिकल रिएक्शन की वजह से क्या-क्या प्रोड्यूस होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। ये गैस हम वापस जब सांस छोड़ते हैं तो बाहर निकाल देते हैं, जिसे प्लांट्स कंज्यूम कर लेती हैं। दूसरा, कुछ वाटर भी ये बनाता है, इस रिएक्शन में कुछ वाटर भी बनता है जो कि हमारे पेट में ही रह जाता है, और इसके साथ-साथ ये एनर्जी भी रिलीज करता है। भैया हम चावल खाते हैं, हमारे अंदर तुरंत एनर्जी आ जाती है। आप ग्लूकोज पीते हो, तुम्हारे अंदर पूरी तरीके से तुरंत एनर्जी आ जाती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब ये ग्लूकोज यानी जो शुगर है, ये जब हमारे बॉडी में प्रेजेंट ऑक्सीजन जो कि हम प्लांट से लेते हैं, इससे जब मिक्स होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी जो कि हम बाहर छोड़ देंगे, वाटर निकलता है जो कि पेट के अंदर ही रह जाता है, और एनर्जी रिलीज होती है जिसको यूज करके हमारी बॉडी अलग-अलग काम करती है। तो एनर्जी जो होती है वो एटीपी के फॉर्म में होती है, यानी एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट के फॉर्म में होती है, और साथ-साथ में हीट भी रिलीज होता है। एक चीज मैं आपको बता दूं, जहां एनर्जी होती है वहां पे हीट का रिलीज होना पक्का है। कैसे? जैसे हमारे गाड़ी में पेट्रोल लगता है, बिल्कुल लगता है। हमारी गाड़ी में जब पेट्रोल हम डालते हैं ना तो पेट्रोल वो जलता है और हीट रिलीज करता है। ऐसे ही हम अपनी गाड़ी में डीजल डालते हैं तो जब डीजल गाड़ी चलाते हैं तो वो डीजल जलता है और हीट रिलीज होता है। ऐसे ही कोयला, कोयले को जब हम जलाते हैं तो कोयला भी एक तरीके का एनर्जी है, ठीक है। इसको जब हम जलाएंगे तो उससे भी हीट निकलेगी। हमारे घर में मिट्टी का तेल होता है, जब हम उसको जलाएंगे, मिट्टी का तेल भी एक तरीके का एनर्जी होता है, जब हम उसको जलाएंगे तो वो हीट निकलेगी। तो एनर्जी का मतलब होता है हीट, जहां एनर्जी निकल रही है समझ लो हीट निकल रही है। तो भैया सांस लेने में भी हीट रिलीज होती है, इसलिए ये भी हमारा एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस हुआ है। अच्छा, एक और एग्जांपल लेते हैं, लेकिन इसके पहले ये केमिकल रिएक्शन, जो केमिकल रिएक्शन यहां पर होता है इस पूरे प्रोसेस में, वो देख लेते हैं। कौन सा केमिकल रिएक्शन होता है? ये ऑक्सीजन और शुगर मिलते हैं। शुगर मतलब ग्लूकोज, तो ग्लूकोज का जो केमिकल फॉर्मूला होता है वो होता है सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स, मतलब ग्लूकोज मिक्स होता है किसके साथ? ऑक्सीजन के साथ, O2 के साथ, ठीक है। ऑक्सीजन और ग्लूकोज यानी शुगर मिक्स हुआ तो हमें क्या दिया? सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड गैस दिया, कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो कि हम वापस सांस छोड़ते टाइम रिलीज कर देते हैं। उसके बाद एच टू ओ वाटर दिया जो कि हमारे पेट में ही रह जाता है, और साथ-साथ में एनर्जी भी निकलती है जो कि हीट रिलीज करती है, और इस वजह से रिस्पायरेशन हमारा एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस बन जाता है, ठीक है। अच्छा, एक और एग्जांपल हम आपको देते हैं, decomposition of vegetable scraps. Vegetable scraps का मतलब क्या होता है? जो सब्जियों के छिलके होते हैं, जो फल के छिलके होते हैं, अगर तुम इनको कहीं बाहर फेंक देते हो, मिट्टी में फेंक देते हो, तो होता क्या है कि कुछ दिन बाद ये सड़ जाते हैं, ठीक है। तो सड़ने के प्रोसेस में भी ना हीट रिलीज होता है, इसलिए डीकंपोजिशन ऑफ वेजिटेबल स्क्रैप्स ये भी एक तरीके का एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। कैसे है भैया? हम जो सड़ी हुई सब्जियां होते हैं, छिलके होते हैं, उसको हम बाहर फेंक देते हैं। बाहर जैसे ही हम फेंकते हैं ना, तो जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, बैक्टीरिया हो गया, फंगी हो गया, अलगी हो गया, ये सब क्या करते हैं, ये सब इन सब्जियों को खाना शुरू करते हैं। धीरे धीरे इन सब्जियों को छोटे छोटे टुकड़ों में ये तोड़ देते हैं, धीरे धीरे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं। अब देखो ये जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं ये यहाँ पर कुछ काम कर रहे हैं, ये तोड़ने का काम कर रहे हैं, बिल्कुल तोड़ने का काम कर रहे हैं। जब ये तोड़ने का काम कर रहे हैं तो इन्हें चाहिए भैया एनर्जी। किसी भी चीज को कोई भी काम करना है तो उसे चाहिए एनर्जी। हम इंसानों को कोई काम करना है तो चाहिए एनर्जी, इन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को कुछ काम करना है तो चाहिए एनर्जी। तो भाई जब ये एनर्जी ये कंज्यूम करते हैं और यही एनर्जी का यूज करके ये वेजिटेबल्स को डीकंपोज करते हैं, सड़ाते हैं, ठीक है। तो जब ये सड़ा रहे होते हैं तभी इनकी एनर्जी हीट के फॉर्म में निकलती है और इस वजह से डीकंपोजिशन ऑफ वेजिटेबल स्क्रैप्स एक तरीके का एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन हो गया, क्योंकि इसमें भी क्या निकलता है, हीट निकलता है। तो फाइनली एक्सोथर्मिक के तीनों एग्जाम्पल्स, ये ग्लूकोज वाला एग्जाम्पल, ये डिकम्पोजिशन ऑफ वेजिटेबल मैटर्स ये वाला एग्जाम्पल, इन सारी चीजों को मैंने आपको बता दिया है। और एक्सोथर्मिक क्या होता है, जिसमें हीट रिलीज हो, वो तुम अब तक समझ चुके होगे, ठीक है। अच्छा, हमने एक्टिविटी नंबर 1.1 भी तो किया था ना, जिसमें हमने मैग्नीशियम रिबन को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जलाया था तो हमें एमजीओ यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड मिला था, ठीक है। अच्छा, तुम्हें पता लगाना हो कि ये जो रिएक्शन था वो किस तरीके का रिएक्शन था, तो बताओ तुम किस तरीके का रिएक्शन था। हमने देखा था कि मैग्नीशियम को हमने जलाया था, हमने क्या किया था, बर्न किया था, ठीक है। अब देखो किसी चीज को जलाया जाता है तो हीट तो निकलती ही निकलती है, बिल्कुल निकलती है भाई। किसी चीज को जलाने में हीट तो निकलेगी ही, ये तो फिक्स है। तो जिस चीज में हीट निकले वो हमारा कौन सा रिएक्शन हो गया, एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो गया। तो जो बर्निंग ऑफ मैग्नीशियम रिबन था वो भी हमारा एक्सोथर्मिक रिएक्शन का एक एग्जाम्पल है, क्योंकि इस रिएक्शन में भी हीट रिलीज हो रही है। समझ में आया? बिल्कुल समझ में आ गया होगा आपको। Now we will move to our second type of chemical reaction, जिसका नाम है डीकंपोजिशन रिएक्शन। अच्छा, डीकंपोजिशन का हिंदी मतलब तुम्हें पता है क्या? नहीं पता होगा, मैं तुम्हें बताता हूं। डीकंपोजिशन का मतलब होता है मेरे भाई साहब टूट जाना। क्या हो जाना? टूट जाना यानी ब्रेक हो जाना। हमने इसके पहले कॉम्बिनेशन रिएक्शन पढ़ा जो कि first type of chemical reaction है। हमने उसमें क्या पढ़ा कि जब दो या दो से ज्यादा चीजें कंबाइन होकर एक सिंगल प्रोडक्ट बनाए, दैट इज कॉम्बिनेशन रिएक्शन। समझ में आया? बिल्कुल समझ में आया। कॉम्बिनेशन रिएक्शन का जस्ट अपोजिट होता है डीकंपोजिशन रिएक्शन। इसमें क्या होता है, केवल एक ही रिएक्टेंट होता है जो कि दो या दो से ज्यादा प्रोडक्ट्स में टूट जाता है, डीकंपोज हो जाता है। बस इसी को हम डीकंपोजिशन रिएक्शन कहते हैं। अच्छा, तुम्हें अभी हल्का हल्का समझ में आ रहा होगा, और अच्छे समझ में आएगा जब हम करेंगे एक्टिविटी 1.5, वो भी एनिमेटेड तरीके से।
तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन है क्या, इसका अब तक तुम्हें एक आइडिया तो जरूर लग गया होगा। अच्छा, इस रिएक्शन को थोड़ा और अच्छे से समझते हैं एक्टिविटी 1.5 से। इस एक्टिविटी में आपको करना क्या है, take about 2 gram of ferrous sulphate. आपको इस पूरी एक्टिविटी के लिए सिर्फ एक टेस्ट ट्यूब लेना है और इसके साथ साथ एक केमिकल लेना है। उस केमिकल का नाम क्या है, फेरस सल्फेट। ठीक है, लगभग 2 ग्राम फेरस सल्फेट ले लो। तो चलो हमने इस टेस्ट ट्यूब में लगभग 2 ग्राम फेरस सल्फेट के क्रिस्टल्स डाल दिए हैं। ठीक है, देखो फेरस सल्फेट जो होता है वो सॉलिड होता है और चीनी की तरह होता है, बिल्कुल क्रिस्टल्स के फॉर्म में। तो हमने यहां पर लगभग 2 ग्राम फेरस सल्फेट ले लिया है। ठीक है, अच्छा इसके बाद क्या करना है, note the colour of the ferrous sulphate crystals. ये कलर क्या है, आपको कौन सा कलर दिख रहा है भैया, ये तो ग्रीन कलर है बिल्कुल। चलो तो हमने कलर नोट डाउन कर लिया। उसके बाद क्या करना है, heat the boiling tube over the flame of a burner और स्प्रिट लैंप। आपको इसको हीट करना है, गर्म करना है। चलो हम इसको गर्म कर रहे हैं। अब ये जो फेरस सल्फेट क्रिस्टल्स है ना, ये गर्म हो रहा है। जैसे जैसे ये गर्म होगा ना, तुम देखोगे कि ये जो ग्रीन कलर है ये व्हाइट कलर में चेंज होने लगा है। ये जो ग्रीन क्रिस्टल्स थे अब ये व्हाइट क्रिस्टल्स में बदल गए। ऐसा क्यों हुआ? और ये जो व्हाइट सी चीज है ये क्या है मेरे दोस्त? ये जो व्हाइट सी चीज दिख रही है तुमको, ये है फेरिक ऑक्साइड। ये भी सॉलिड होता है। और इसके साथ साथ ना तुम एक चीज और देखोगे कि इस टेस्ट ट्यूब में से ना दो अलग-अलग तरीके की गैसेस निकल रही हैं। कौन-कौन सी? एक है सल्फर डाइऑक्साइड और दूसरा है सल्फर ट्राइऑक्साइड। एक है सल्फर डाइऑक्साइड क्योंकि इसके पास दो एटम है, एक है सल्फर ट्राइऑक्साइड क्योंकि इसके पास तीन एटम्स हैं। तो भैया इस पूरे रिएक्शन में हमने क्या देखा? इस पूरे रिएक्शन में हमने देखा कि एक फेरस सल्फेट हमने टेस्ट ट्यूब में लिया, उसको गर्म किया, तो भैया ये एक जो रिएक्टेंट है वो दो से ज्यादा प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गया। क्या क्या बनाया इसने? इसने फेरिक ऑक्साइड बनाया, देख रहे हो व्हाइट कलर का। इसने सल्फर डाइऑक्साइड गैस निकाला जो कि इसमें से निकल रही थी, और साथ साथ में इसने सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस भी निकाला। तो एक चीज यहां पर एक दो तीन अलग-अलग चीजों में कन्वर्ट हो गई है। That's why this reaction is an example of decomposition reaction. यहां पर सल्फर गैस निकल रही है, इसका पता तुम्हें कैसे लगेगा? तुम स्मेल कर सकते हो, ठीक है। अपनी नाक को ले जाकर टेस्ट ट्यूब के ऊपर रख लो, तुम्हें रॉटन एग यानी सड़े हुए अंडे की तरह बदबू आएगी। ये जो बदबू है ये सल्फर के जलने की बदबू होती है, ठीक है। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन तो समझ गया होगा कि डिकम्पोजिशन का मतलब होता क्या है। तो मजा आया एक्टिविटी 1.5 करने में और समझ में भी आया होगा। अच्छा, इस एक्टिविटी में हमने देखा क्या, मतलब क्या सीखा एक्चुअली हमने इस एक्टिविटी से? Have you notice that the green colour of the ferrous sulphate crystals has changed? हमने अभी आपको दिखाया था कि जो ग्रीन कलर के फेरस सल्फेट क्रिस्टल्स थे ना, जैसे हमने उनको हीट किया तो हुआ क्या, वो धीरे-धीरे व्हाइट कलर में चेंज होने लगा और साथ-साथ में सल्फर के गैसेस भी ऊपर से निकलने लगे थे। हमने आपको दिखाया था कि सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड ये दो गैसेस निकल रही थी, ठीक है। अच्छा, तो इस पूरे एक्टिविटी में जो केमिकल रिएक्शन हुआ वो कौन सा केमिकल रिएक्शन हुआ कि भैया जो हमारा फेरस सल्फेट था वो गर्म करने पर फेरिक ऑक्साइड जो कि व्हाइट कलर की चीज थी उसमें कन्वर्ट हो गया, और साथ-साथ में दो गैसेस निकल रहे थे, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड। यही तो हुआ ना। तो बस यही तो है हमारा डीकंपोजिशन रिएक्शन। इस रिएक्शन में हमने देखा कि एक single reactant ferrous sulphate breaks down हो गया, टूट गया हीट की वजह से, और अलग-अलग सिंपलर प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हो गया, दो से ज्यादा चीजों में कन्वर्ट हो गया। बस यही तो है डीकंपोजिशन रिएक्शन। डीकंपोजिशन का मतलब होता है टूट जाना, कोई एक चीज दो या दो से ज्यादा चीजों में कन्वर्ट हो जाए, बस इसी को हम डीकंपोजिशन रिएक्शन कहते हैं। समझ में आया? ये जो रिएक्शन आप यहां पर देख रहे हो, इस रिएक्शन में हुआ क्या था कि जो फेरस सल्फेट के क्रिस्टल्स थे उसको जब हमने गर्म किया तो भैया जो वाटर था जिसकी वजह से इसका ग्रीन कलर था, वाटर वेपोराइज हो गया, उड़ गया, और उसके बाद फेरिक ऑक्साइड जो कि व्हाइट कलर था वो बन गया। साथ साथ में दो गैसेस भी बनी, SO2 और SO3। SO2 को हम सल्फर डाइऑक्साइड कहते हैं और SO3 को हम सल्फर ट्राइऑक्साइड कहते हैं। बस यही तो हुआ ना इस रिएक्शन में। तो ये तो था डीकंपोजिशन रिएक्शन का पहला एग्जांपल। एक और एग्जांपल देता हूं, कैल्शियम कार्बोनेट, जिसका जो केमिकल फॉर्मूला होता है ये होता है CaCO3, देख रहे हो आप, ठीक है। अच्छा, ये रिएक्टेंट है, जब इसको हम हीट करेंगे, जब हम इसको गर्म करेंगे, कैल्शियम कार्बोनेट मैंने आपको बताया था कैसे बनता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, जिसका केमिकल फॉर्मूला होता है CaOH2, इसको जब हम कार्बन डाइऑक्साइड से मिलाते हैं तब जाकर ये कैल्शियम कार्बोनेट बनता है, ठीक है, ये ऑटोमेटिकली बन जाता है दीवालों पर। अच्छा, कैल्शियम कार्बोनेट को जब हम हीट करते हैं ना, तो ये दो अलग-अलग चीजें, पहला कैल्शियम ऑक्साइड और दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड गैस में बदल जाता है। तो आप यहां भी देख पा रहे हो एक सिंगल रिएक्टेंट है, ये गर्मी देने की वजह से दो अलग-अलग प्रोडक्ट्स में बदल गया है। तो यहां पर तुम बताओ कौन सा रिएक्शन होना चाहिए? ऑब्वियसली डीकंपोजिशन रिएक्शन होना चाहिए, क्योंकि टूट गया ना, एक सिंगल रिएक्टेंट दो अलग-अलग प्रोडक्ट्स में टूट गया, इसलिए ये भी हमारा एक डीकंपोजिशन रिएक्शन है, ठीक है। इस रिएक्शन से जो हम कैल्शियम ऑक्साइड निकालते हैं ना, उसका यूज कहां पर होता है? बहुत सारी जगह पर होता है। सीमेंट बनाने के लिए सीमेंट इंडस्ट्रीज में होता है, चॉक बनाने के लिए होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और आपको कुछ और एग्जाम्पल्स देते हैं डीकंपोजिशन रिएक्शन के, और उसके बाद हम यहां से फिर से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलो मैं आपको कुछ डीकंपोजिशन रिएक्शन के एग्जाम्पल दे देता हूं।
तो डीकंपोजिशन रिएक्शन के कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं। इसमें से इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर बड़ा मेन एग्जांपल है डीकंपोजिशन रिएक्शन का। इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर का मतलब क्या होता है? सिंपल सी चीज है, अगर हम वाटर में इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कराते हैं तो ये जो वाटर होता है ये H2O से मिलकर बनता है, ये अलग-अलग हो जाता है, H2 और O2 अलग-अलग हो जाता है। तो यहां भी आपको दिख रहा है एक सिंगल रिएक्टेंट दो अलग-अलग प्रोडक्ट्स में चेंज हो गया, यहां भी डीकंपोजिशन रिएक्शन है। होता क्या है कि जब हम एक 6 वोल्ट की बैटरी यूज करते हैं और इस बैटरी को हम क्या कराते हैं, एक वायर से कनेक्ट कराकर एक मेटल का जो रॉड होता है वो सीधा पानी में डाल देते हैं। आप देख रहे हो बिल्कुल ऐसे, ठीक है। दोनों साइड के वायर को हमने एक-एक तरफ कनेक्ट कर दिया। एक साइड पॉजिटिव वाला साइड होता है जिसको हम क्या कहते हैं, एनोड कहते हैं, ठीक है। और एक साइड निगेटिव वाला साइड होता है जिसको हम क्या कहते हैं, कैथोड कहते हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है? बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। जब हम यहां से 6 वोल्ट की इलेक्ट्रिसिटी छोड़ेंगे ना, हम देखेंगे कि ये जो वाटर है, वाटर का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है हमें पता है ना, H2O होता है। ये जो वाटर है ना, ये टूट जाएगा ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में। जो ये पॉजिटिव वाला टर्मिनल है यहां पर आकर सभी ऑक्सीजन के एटम्स चिपक जाएंगे, और ये जो निगेटिव वाला टर्मिनल आपको दिख रहा है इस पर आपको सभी हाइड्रोजन के एटम्स चिपके हुए दिखेंगे। तो यहां पर एक सिंगल रिएक्टेंट दो अलग-अलग प्रोडक्ट्स में बदल गया, इसलिए इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर भी एक डीकंपोजिशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है। इसमें पूरा केमिकल जो रिएक्शन हुआ वो कैसा हुआ, वो ऐसा हुआ कि H2O जो है ना वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में चेंज हो गया इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होने की वजह से, ठीक है। हालांकि ये बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन नहीं है, जो हमारा बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन है वो ये है two H two O gives us two H two plus O two, ठीक है। तो बेसिकली डिकम्पोजिशन का मतलब कोई एक चीज कोई दो अलग-अलग चीजों में चेंज हो जाए, बस इसी को डिकम्पोजिशन कहते हैं। अच्छा, एक और एग्जांपल देते हैं। Now this time this is the example of decomposition of silver chloride. Silver chloride एक केमिकल होता है, आप देख पा रहे हो सिल्वर क्लोराइड बिल्कुल ऐसा दिखता है, ठीक है। हमने एक चाइना की प्लेट में ये जो सिल्वर क्लोराइड है जो कि व्हाइट पाउडर जैसा दिखता है, इसको हमने ले लिया, ठीक है। ये जो व्हाइट पाउडर दिख रहा है ये है सिल्वर क्लोराइड, इसी को हमें तोड़ना है और देखते हैं कि ये सिंगल चीज कितने अलग-अलग चीजों में टूट जाती है, ठीक है। चलो हमने सिल्वर क्लोराइड ले लिया, अब क्या करना है भैया, अब हमें इस सिल्वर क्लोराइड को धूप के पास रख देना है। जैसे ही हम इसे धूप के पास रखेंगे ना और 10-15 मिनट तक इंतजार करेंगे, हम देखेंगे कि भाई साहब हो क्या रहा है, ये जो व्हाइट कलर का सिल्वर क्लोराइड है ना, ये धीरे-धीरे ग्रे कलर में चेंज हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो ग्रे कलर की चीज आपको दिख रही है, this is what, This is silver metal. और इसके साथ साथ तुम ये भी देखोगे कि भैया सनलाइट पड़ने की वजह से ये ग्रे तो हुआ ही हुआ, इसके साथ साथ इसके ऊपर से एक और गैस निकल रही है जिसको हम क्लोरीन कहते हैं। ये देख रहे हो क्लोरीन गैस निकल रही है, ये देख रहे हो क्लोरीन गैस निकल रही है। तो इस पूरे एक्टिविटी में हमने क्या देखा, इस पूरे एक्टिविटी में भाई साहब हमने ये देखा कि जो सिल्वर क्लोराइड था, जो व्हाइट कलर का पाउडर था, जब उसको सनलाइट के कांटेक्ट में रखा गया ना, तो उसने हमें क्या दिया, सिल्वर मेटल दिया जो कि ग्रे कलर का है, और उसके साथ साथ क्लोरीन गैस यहां से निकल गई। तो ये भी एक डीकंपोजिशन रिएक्शन का एग्जांपल है, क्योंकि इसमें भी सिल्वर क्लोराइड सिल्वर और क्लोरीन में टूट गया है। ठीक है, तो this is also the example of decomposition reaction. अब आगे बढ़ते हैं। तो हमने यहीं से तो छोड़ा था ना, उसके बाद मैंने आपको डिकम्पोजिशन रिएक्शन के एग्जांपल्स बताने शुरू कर दिए थे। अब अब तुम समझ भी गए होगे कि डिकम्पोजिशन रिएक्शन होता क्या है, हमने बहुत सारे एग्जांपल्स देखे। ठीक है, यहीं पर एक छोटा सा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, थर्मल डीकंपोजिशन केमिकल रिएक्शन। ये होता क्या है, नाम से ही क्लियर है, थर्मल मतलब हीट, ठीक है, थर्मल मतलब गर्मी और डीकंपोजिशन का मतलब टूट जाना। जब कोई एक चीज गर्मी देने की वजह से टूट जाता है तो उसको हम थर्मल डीकंपोजिशन रिएक्शन कहते हैं। जैसे हमने कैल्शियम कार्बोनेट को जब गर्म किया था ना, तो ये कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड दो अलग-अलग चीजों में कन्वर्ट हो गया। आपने देखा ये जो डीकंपोजिशन हुआ, ये जो लाइम स्टोन है, ये जब डीकंपोज हुआ यानी टूटा ना, तो ये किस वजह से टूटा है, हीट की वजह से टूटा है। तो भाई ऐसे रिएक्शन जब हीटिंग की वजह से डीकंपोजिशन हो जाए, मतलब कोई एक चीज दो अलग-अलग चीजों में हीटिंग की वजह से कन्वर्ट हो जाए, ऐसे रिएक्शन को हम थर्मल डीकंपोजिशन रिएक्शन का नाम देते हैं। ठीक है, अच्छा तुम्हें याद होगा कि ये वाला भी रिएक्शन, ये जो फेरस सल्फेट क्रिस्टल वाला रिएक्शन था, इसको भी हमने हीट करके तीन अलग-अलग चीजों में कन्वर्ट किया था। तो यहां भी एक सिंगल चीज डीकंपोज हुई है, टूटी है हीटिंग की वजह से, तो ये भी हमारा थर्मल डीकंपोजिशन का एग्जाम्पल था। अच्छा, थर्मल डीकंपोजिशन तो आप समझ गए होंगे, आपको एक और एग्जांपल देता हूं मैं थर्मल डीकंपोजिशन रिएक्शन के, आप यहां पर देख सकते हो, दिस इज लीड नाइट्रेट, ये एक चीज है। ठीक है, लीड नाइट्रेट को जब हम गर्म करेंगे तो ये तीन अलग-अलग चीजों में कन्वर्ट हो जाएगी। तो आप यहां भी देख रहे हो, यहां भी डीकंपोजिशन हुआ है, मतलब एक चीज तीन अलग-अलग चीजों में कन्वर्ट हुई है और वो भी हीट की वजह से, इसलिए ये भी क्या है, हमारा थर्मल डीकंपोजिशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है।
तो अब हमने डीकंपोजिशन रिएक्शन में सब कुछ पढ़ लिया है। मैंने आपको डीकंपोजिशन रिएक्शन क्या होता है ये भी बता दिया और थर्मल डीकंपोजिशन रिएक्शन क्या होता है ये भी बता दिया। हमने थर्मल डीकंपोजिशन के भी एग्जाम्पल देखे, ये वाला, ये वाला, जिसमें जिसमें हीट की वजह से डीकंपोजिशन हुआ है, ये सब थर्मल डीकंपोजिशन के एग्जाम्पल हैं। और डीकंपोजिशन रिएक्शन के एग्जाम्पल तो मैंने आपको अभी दिखाया ही, जिसमें वाटर इलेक्ट्रोलाइसिस की वजह से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो गया। ऐसे ही जो सिल्वर क्लोराइड था वो सनलाइट के कांटेक्ट में आने की वजह से सिल्वर और क्लोराइड गैस में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, तो ये सभी हमारे क्या हैं, ये सभी हमारे डीकंपोजिशन रिएक्शन के एग्जाम्पल हैं। ये एक और रिएक्शन है, इसमें भी एक सिंगल रिएक्टेंट अलग अलग प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हो जा रहा है। ये भी डिकम्पोजिशन रिएक्शन का एग्जांपल है। ये वाला सिल्वर ब्रोमाइड वाला जो रिएक्शन है ना, ये बिल्कुल लास्ट वाले की एकदम सेम टू सेम है। जैसे हमने सिल्वर क्लोराइड को सनलाइट में रखा था तो वो सिल्वर और क्लोरीन गैस में कन्वर्ट हो गया, बिल्कुल ऐसे ही सिल्वर ब्रोमाइड भी है। इसको सनलाइट पे रखने पे ये सिल्वर और ब्रोमीन गैस में कन्वर्ट हो जाता है। ये जो दोनों रिएक्शंस तुम देख रहे हो, सिल्वर ब्रोमाइड और सिल्वर क्लोराइड, ये दोनों ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में यूज होते थे। जो पुराने जमाने में निगेटिव बनती थी ना, तुमने देखा होगा यार, उसमें लोगों की ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर्स आती थी और उसके बाद उसको बाद में कलर किया जाता था। ठीक है, तो इसमें यूज होता था हमारा सिल्वर क्लोराइड और silver bromide. We have seen that decomposition reaction require energy either in the form of heat, light और इलेक्ट्रिसिटी। हमने इन सभी रिएक्शंस में देखा कि भाई डीकंपोज होने के लिए, कोई एक चीज को अलग-अलग प्रोडक्ट्स में टूटने के लिए कोई ना कोई एनर्जी का फॉर्म चाहिए, चाहे वो हीट के फॉर्म में हो, लाइट के फॉर्म में हो, इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में हो, तभी एक सिंगल रिएक्टेंट अलग-अलग प्रोडक्ट्स में टूट रहा था। ठीक है, अच्छा, ऐसे सभी रिएक्शन, यहां पर एक डेफिनेशन आती है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शन की, एंडोथर्मिक। हमने एक्सोथर्मिक पढ़ा था जिसमें हीट रिलीज हो रही थी, जस्ट अपोजिट है एंडोथर्मिक रिएक्शन, इसमें हीट एब्जॉर्ब हो रही है। इन सभी रिएक्शन में देख रहे हो आप, हीट, लाइट, ये एक एनर्जी का फॉर्म है और जिस रिएक्शन में एनर्जी एब्जॉर्ब होती है ऐसे रिएक्शन को हम एंडोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। आई होप तुम्हें समझ में आया होगा। ओहो, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। दो मेन तरीके के केमिकल रिएक्शन पढ़ने के बाद अब हम third type of chemical reaction पढ़ते हैं, जिसको हम डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के नाम से जानते हैं। इसके नाम से ही तुम्हें पता चल रहा है कि इसमें जगहों की हेराफेरी हुई है मेरे भाई साहब। किसी एक एलिमेंट ने ना किसी दूसरे एलिमेंट की जगह ले ली होगी। अच्छा चलो करते हैं एक एक्टिविटी, एक्टिविटी नंबर 1.9। हम यहाँ करेंगे एक एक्टिविटी जिससे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होता है इसे हम आसान भाषा में समझ सके। सबसे पहले आपको करना क्या है, टेक टू आयरन नेल्स। आपको दो लोहे की कील लेनी है। आप जैसे देख रहे हो ना, ये लोहे की कील है, ऐसे ही आपको ले लेनी है। इसके अलावा आपको लेना है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन। अगर आपके पास नहीं है तो कॉपर और सल्फर को हीट करके कॉपर सल्फेट सोल्यूशन बनाया जाता है, ठीक है। तो आपको ये कॉपर सल्फेट सोल्यूशन लेना है जो कि ब्लू कलर का होता है, ठीक है, थोड़ा डार्क ब्लू होता है। अच्छा आगे चलते हैं। अ, ये है हमारे चतुर चालाक चचा, इन्होंने कहा कि भैया अब हम जो लोहे की कील है इसको हम इस कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में डालेंगे। हमने इनको बहुत रोका लेकिन इन्होंने माना नहीं। तो ये क्या किए चतुर चालाक चचा ने, ये कील को ले जाकर इस कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में डुबो दिया और उसके बाद इन्होंने 10 से 15 मिनट इंतजार किया और हुआ धमाका। इन्होंने क्या देखा, इन्होंने मेरे भाई देखा कि जो कील इन्होंने डाली थी, जो साइनी थी, चमकदार थी अब तक, वो ब्राउन कलर से एकदम कवर हो गई है, ढक गई है और एकदम अजीब तरीके से दिख रही है, जैसे पिक्चर में देख पा रहे हो आप। और एक चीज और हुआ कि ये जो सोल्यूशन नीचे था ना, उसने अपना कलर खो दिया, ब्लू कलर फेड हो गया, हल्का हो गया। तो इस रिएक्शन में हुआ क्या है कि brown layer of iron sulphate is formed on the nail and solution fades. तो इस टोटल रिएक्शन में हुआ क्या, आप अगर कंपेयर करके देखें तो पहले कील ऐसी थी, अब ऐसी है। इसमें कौन सी रिएक्शन हुई है? In this reaction a highly reactive element iron displaces a less reactive element copper from the copper sulphate solution. हमने पहले देखा था कि ये क्या था, ये CuSO4 था, ये कॉपर सल्फेट सोल्यूशन था, ठीक है, और ये था हमारा आयरन। इन दोनों को हमने क्या किया, रिएक्ट करवाया। तो हुआ क्या कि भैया ये जो आयरन है ना, ये कॉपर को अपनी जगह से हटाकर FeSO4 यानी आयरन सल्फाइड बनाता है, और ये जो कॉपर है ये बेचारा अकेला इस बीकर में छूट जाता है। तो हमने देखा कि आयरन जो कि ज्यादा ताकतवर था, ज्यादा रिएक्टिव था, इसने कॉपर को अपनी जगह से हटा दिया है। अच्छा, कौन कितना ताकतवर है ये तुम्हें कैसे पता चलेगा? रिएक्टिविटी सीरीज होती है। आप देख पा रहे हो यहां पर आयरन कॉपर से काफी ज्यादा ऊपर है। देखो जो ऊपर वाले एलिमेंट्स है ना, वो नीचे वाले एलिमेंट्स को डिस्प्लेस कर सकते हैं, उनको जगह से हटा सकते हैं, लेकिन जो नीचे वाले एलिमेंट्स आपको दिख रहे हैं ये ऊपर वाले एलिमेंट्स को डिस्प्लेस नहीं कर सकते। This is reactivity series. आपको मैंने ट्रिक भी दे दिया है, ये आप इसको किस ट्रिक से याद रख सकते हो, ठीक है, समझ में आ रहा है। इस रिएक्शन को हमने देखा। अब मैं क्वेश्चन पूछूं, अच्छा एक बात बताओ कि ये जो आयरन नेल थी, ये जो पहले शाइनी चमकदार सा ये जो लोहे की कील थी, ये बाद में ब्राउन कलर में कन्वर्ट हो जाती है। ऐसे ही ये जो कॉपर सल्फेट सोल्यूशन था, जब इसमें हमने कील यानी लोहे के कील को डाला ना, तो कुछ देर बाद ये कील तो ब्राउन कलर का हो गया और ये सोल्यूशन थोड़ा सा हल्का हो गया। यहां पर क्या हुआ, क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि यहां पर मेरे भाई मेरे दोस्त हुआ है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। आयरन जो कि कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव होता है, उसने इस सोल्यूशन में से कॉपर को अकेला छोड़ दिया, जिसकी वजह से इस बीकर का कलर हल्का हो गया, फेड हो गया, और इसमें से जो ब्लू कलर था ना वो आयरन के साथ रिएक्ट करके ये ब्राउन कलर की कोटिंग बना देता है। तो यहां पर हमने जो रिएक्शन देखा, इसको अगर हमें केमिकल फॉर्म में लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे, ये जो हमारा आयरन है ये कॉपर सल्फेट से रिएक्ट करता है, ये आयरन कॉपर सल्फेट से रिएक्ट करता है। जब हम इस आयरन को इसमें डुबोते हैं तो ये रिएक्ट करता है और क्या देता है हमें, आयरन सल्फेट। ये जो ब्राउन कलर की चीज है ये है आयरन सल्फेट, और इसके अलावा कॉपर हमारा इस बीकर में छूट जाता है। ठीक है, तो इस रिएक्शन में हमने देखा कि जो आयरन है वो ज्यादा रिएक्टिव है कॉपर से, इसलिए उसने क्या किया, रिमूव कर दिया या डिस्प्लेस कर दिया कॉपर को अपनी जगह से, अपने साथ FeSO4 यानी फेरस सल्फाइड बनाता है। बस इन्हीं तरीके के सभी रिएक्शंस को हम डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं, क्योंकि इस रिएक्शन में जो मोर रिएक्टिव एलिमेंट होता है, इस केस में आयरन था, वो लेस रिएक्टिव एलिमेंट इस केस में कॉपर था, इसको डिस्प्लेस कर देता है, अपनी जगह से रिमूव कर देता है। चलो मैं आपको कुछ और एग्जांपल्स देता हूं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के। जैसे आयरन ने कॉपर को डिस्प्लेस किया था ना, वैसे जब हम जिंक को भी कॉपर सल्फेट सोल्यूशन, ये कॉपर सल्फेट सोल्यूशन है ब्लू कलर का, जब हम जिंक को कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में डालेंगे ना तो जिंक क्या करेगा, ये ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। ये जो ब्लैक कलर की कोटिंग है ये क्या है पता है तुमको, ZnSO4। ये जिंक ने भी कॉपर को अपनी जगह से हटा दिया और ये जो सोल्यूशन है ये फिर से हल्का हो गया, फेड हो गया। आप देख रहे हो ये ब्लू कलर का है लेकिन इसका कलर फेड है। क्यों? क्योंकि इस सोल्यूशन में अब सिर्फ Cu यानी कॉपर बचा है, जो सल्फेट है वो जिंक के साथ रिएक्ट कर गया है। ठीक है, तो इसमें जो रिएक्शन हुआ वो कौन सा रिएक्शन हुआ कि जब हम जिंक को कॉपर सल्फेट से रिएक्ट करवाएंगे तो जिंक सल्फाइड बना लेगा और कॉपर बेचारा अकेला छूट जाएगा। तो इस केस में भी हमने देखा कि हमारा जो जिंक है उसने क्या किया है, कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया है। तुम देख रहे हो आयरन ने भी कॉपर को डिस्प्लेस किया, जिंक ने भी कॉपर को डिस्प्लेस किया। बड़ी नाइंसाफी है यार। एक और एग्जांपल लेते हैं, इसमें भी एक नया एलिमेंट लीड ने फिर से कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया, यानी जो कॉपर क्लोराइड था उसमें जब हम लीड को डालेंगे ना तो होगा क्या, जो लीड है वो क्लोराइड बना लेगा और कॉपर बेचारा फिर से अकेला छूट जाएगा। तो आपने देखा सभी लोग कॉपर की ले रहे हैं, आयरन ने भी कॉपर को हटा दिया, जिंक ने भी कॉपर को हटा दिया, लीड ने भी कॉपर को रिप्लेस कर दिया। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जो जिंक है, आयरन है, लीड है, ये तीनों कॉपर से रिएक्टिविटी सीरीज में काफी ऊपर है। और यहां पर जो रिएक्शन हुआ है वो कौन सा रिएक्शन हुआ है आप देख सकते हो, जो लीड है वो कॉपर क्लोराइड में जब हम डालते हैं तो लीड कॉपर की जगह ले लेता है और कॉपर बेचारा अकेला छूट जाता है। तो यहाँ भी लीड ने कॉपर की जगह ले ली है, उसे डिस्प्लेस कर दिया है, इसलिए ये भी हमारा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल है। Moving to the next and fourth type of chemical reaction, double displacement reaction. अभी हमने डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन पढ़ा, उसमें हमने देखा कि भाई जब केवल एक सिंगल एलिमेंट किसी दूसरे एलिमेंट को रिमूव कर दे, उसकी जगह ले ले, तो उसको हम डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। लेकिन ये वाला हमारा डबल डिस्प्लेसमेंट है। इस रिएक्शन में क्या होता है, इस रिएक्शन में दो एलिमेंट किसी दो दूसरे एलिमेंट की जगह ले लेते हैं, यानी दो एलिमेंट किसी दो एलिमेंट को रिमूव करके उनकी जगह पर फिक्स हो जाते हैं। ऐसे रिएक्शन को हम डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। अच्छा, इसको थोड़ा डिटेल में समझने के लिए ना हम करेंगे एक्टिविटी 1.10। इस एक्टिविटी को करने के लिए हमें पहला जो केमिकल चाहिए वो है 3 ml of sodium sulphate solution, ठीक है। और जो दूसरा केमिकल चाहिए 3 ml of barium chloride solution, ठीक है। तो ये दो रिएक्टेंट्स चाहिए हमें इस एक्टिविटी को करने के लिए, मिल गए। हम क्या करेंगे, हम इन दोनों को एक दूसरे से मिक्स कर देंगे। हम जैसे ही एक दूसरे को मिक्स करेंगे ना, तो हमें क्या दिखेगा मेरे भाई मेरे दोस्त, हमें दिखेगा कि ये एक व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है। यहां पर प्रेसिपिटेट का मतलब क्या होता है, जो पानी से ना घुले, जिसको हम झाग कहते हैं, ठीक है। प्रेसिपिटेट का सिंपल मतलब जो वाटर में इनसॉल्युबल हो। तो जब हम इन दोनों को मिक्स करेंगे तो प्रेसिपिटेट ऊपर व्हाइट कलर का फॉर्म हो जाएगा। तो you will observe that a white substance which is insoluble in water is formed. This insoluble substance formed is known as a precipitate. ये जो व्हाइट कलर की चीज आपको दिख रही है इसको हम प्रेसिपिटेट कहते हैं, जिसका केमिकल नेम बैरियम सल्फेट होता है, ठीक है। तो कोई भी ऐसा रिएक्शन जिसमें प्रेसिपिटेट फॉर्म हो उसको हम प्रेसिपिटेशन रिएक्शन कहते हैं। अब डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या है? डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का मतलब ये होता है मेरे दोस्त, आप ये रिएक्शन देख पा रहे हो, इस रिएक्शन में आपको साफ-साफ दिख रहा होगा कि ये दो एलिमेंट इन्होंने क्या किया, अपने पार्टनर्स को चेंज कर लिया, एक्सचेंज कर लिया है। सोडियम जो कि पहले सल्फेट के साथ था, अब ये क्लोरीन के साथ है। बैरियम जो कि सबसे पहले क्लोरीन के साथ था, अब ये सल्फेट के साथ है। तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होता है कि double displacement reaction occurs when two cations और two anions swap places in a reaction to form new compounds. आप इस रिएक्शन में देखो, इस रिएक्शन में हो क्या रहा है, ये जो पहला वाला पार्ट होता है ना, ये होता है केटायन यानी पॉजिटिव वाला। सबसे पहले पॉजिटिव वाला हिस्सा लिखा जाता है, जो फर्स्ट पार्ट होता है वो पॉजिटिव होता है, वो क्या होता है, वो होता है केटायन, ठीक है। जो सेकंड वाला हिस्सा होता है ये होता है निगेटिव यानी एनायन, ये होता है निगेटिव आयंस होते हैं। ये जो आखिरी वाला हिस्सा है ये हमेशा निगेटिव आयंस होते हैं, हमेशा निगेटिव आयंस होते हैं, हमेशा निगेटिव आयंस होते हैं, ठीक है। तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का मतलब सिंपल सा है कि जब जो केटायन वाले पार्ट हैं, जो केटायन वाले पार्ट हैं वो अपने एनायोनिक पार्टनर को चेंज कर दें। जैसे यहां पर सोडियम के साथ सल्फेट है और यहां पर बैरियम के साथ क्लोराइड है। यहां पर देखो क्या हो रहा है, एक दूसरे से इन्होंने एक्सचेंज कर लिया, एक दूसरे से इन्होंने एक्सचेंज कर लिया। अब देखो सोडियम के साथ क्लोराइड आ गया है और बैरियम के साथ सल्फेट आ गया है। तो ऐसा रिएक्शन जिसमें जो कैटायनिक पार्टनर होते हैं वो अपने एनायनिक पार्टनर को चेंज कर देते हैं, एक दूसरे से एक्सचेंज कर लेते हैं, ऐसे सभी रिएक्शंस को हम डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का नाम देते हैं। तो हमने डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन भी पढ़ लिया, जो कि हमारा चौथा टाइप ऑफ केमिकल रिएक्शन था। हमने इस पर्टिकुलर वीडियो में चार अलग-अलग तरीके के केमिकल रिएक्शंस पढ़े और इसके अलावा एक और तरीके का केमिकल रिएक्शन है ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन, इसको हम रेडॉक्स रिएक्शन भी कहते हैं। वैसे ये टॉपिक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, आप इसको आसान भाषा में और जल्दी नहीं समझ सकते हैं, तो इस वीडियो को मैं लंबा नहीं करना चाहता हूं, इसलिए ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन या रेडॉक्स रिएक्शन कह लो। और इसके बाद दो और टॉपिक्स कोरोजन और रैंसिडिटी को हम अपनी अगली वीडियो में कवर करेंगे।